दोस्तो अगर किसी फिल्म की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है तो वो है बॉलिवुट के सबसे बड़े हीरो सानी देवल की फिल्म गदर टू की गदर टू आने वाले 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है फिल्म का एडवांस बुकिंग चल रहा है जिसे देखकर ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि अपने फ़र्च डे पर एक अच्छी ओपनिंग लेते हुए हमें नजर आएगी तो वहीं दोस्तो दूसरे तरफ इसी दिन 11 को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है अक्छे कुमार की फिल्म ओएंजी टू जिसे की अक्छे कुमार और अक्छे कुमार के फैन से बहुत ही उमीद है अलाकि फिल्हाल फिल्म को लेकर कोई ज़्यादा क्रेज नहीं देखने को मिल रहा है उमीद है कि अक्छे कुमार की ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर अच्छी करेगी लेकिन कहीं न कहीं सनी देवल की फिल्म गदर 2 के मुकावले उतना ज़्यादा प्यार मिलने वाला है नहीं फिल्म OMG 2 को लेकिन फिर भी फिल्म का कितना कलेक्शन होने वाला है और कब तक फिल्म की एडवांस बुकिंग सुरू हने वाली है और दोस्तो आने वाले सितंबर में यानी की साथ सितंबर को सिनिमा घरों में रिलीज होने वाली है बॉली बुट के किंग खान सारु खान की फिल्म जवान इसको लेकर फैंस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म का टेलर भी रिलीज हो चुका है फिल्म के पोस्टर भी रिलीज हो चुके हैं और फिल्म का एक गाना भी जिन्दा बंदा रिलीज हो चुका है बहुत ही सांदार रिकार्ड तोर व्यूज मिले हैं अभी कल ही ये गाना रिलीज हुआ था वो जवान फिल्म अपने फर्स डे पर कितना कलेक्शन करने वाली है तीनों फिल्मों के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं बस आप वीडियो में पूरी तरह से बने रही है दोस्तो सबसे पहले अगर बात कर लेते हैं यहाँ पर अक्षे कुमार की फिल्म OMG2 की तो यह ड्रामा कोमेडी फिल्म है इसका पहला पार्ट भी रिलिज हुआ था सायद आपने देखा होगा और उसी फिल्म का दूसरा पार्ट है क्योंकि फिल्म को सफलता मिली थी तो फिल्म के मेकर्स ने OMG2 को दुबारा बनाया हाला की फिल्म बहुत बढ़िया है और यह फिल्म अमित रॉय के डिरेक्शन में बनी है और फिल्म में आपको देखने को मिलने वाले हैं अक्षे कुमार पंकच ट्रिपाठी यामनी गोतम एहम किरदार में नजर आई है और फिल्म की बजट की बात करूते इस फिल्म की काफी ज़्यादा बजट है लगभग 150 करोड से ज़्यादा की यह फिल्म बनी है और फिल्म को बॉक्स ओफिस पर हिट और सूपर हिट होने के लिए कम से कम 200 करोड रुपे कमाने होंगे फिल्म की एडवांस बुकिंग अभी तीन से चार दिनों में सुरू होगी और उमीद है कि अपने फर्स डे पर फिल्म ओएमजी टू कम से कम साथ से आठ करो रुपे की ओपनिंग लेते हुए नजर आएगी लेकिन अगर उसके बाद फिल्म का अच्छा रेविव मिलता है तो ओडियंस फिल्म को पसंद करते हैं तो हो सकता है कि अपने वीकेंड पर अच्छा कलेक्शन कर ले तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट मानी जाएगी तो अब बात कर लेते हैं सारुख खान की फिल्म जवान की इसको लेकर बहुत ज़्यादा ओडियंस का के साथ नैन तारा विजे से तुपत्ती आहेम किदार में नजार आने वाले हैं फिल्म एक्सन थेलर से भर फूड है लेकिन फिल्म को लेकर बहुत ज़्यादा क्रेज बना हुआ है अगर मैं बात करूँ फिल्म की फर्ष डे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो जब सीनेमा घर में रिलीज होगी तो दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 115 करोर रुपे की भी ज्यादा से उपनिंग करेगी किन दोस्तों फिल्हाल बात करेंगे गदर टू की जिसको लेकर एडवांस बुकिंग भी फिल्हाल चल रही है लेकिन गदर टू को लेकर जिस तरह से क्रेज यह हमने नहीं देखा था क्योंकि गदर टू सनी देवल की फिल्म है और सनी देवल बॉलीवूट के सबसे बड़े एक्शन हीरो हैं कि जब गदर एक प्रेम कथा साल 2001 में रिलिज होई थी तो फिल्म को कितना चांदार रिस्पॉंस मिला था यह हम सभी जानते हैं तो ठीक उसी तरह का रिस्पॉंस मिलने का उमीद है फिल्म गदर टू की लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करू फिल्म की अभी तोटल एडवांस की तो कुछ लिमिटेड जगहों पर एडवांस बुकिंग चालू है और फिल्म ने लगबग एक करोड़ तीस लाक रुपे से ज़्यादा की एडवांस बुकिंग कर ली है या पर सो फिल्म की पूरी तरह से एडवांस बुकिंग चालू हो जाएगी और फिल्म गदर का पहले दिन का कलेक्शन एक सो पचास करोड़ रुपया रहने वाला है पूरे दुनिया से दोस्तों क्या आप लोग भी अक्षे कुमार और सारुक खान के और सनी देवल के बहुत बड़े वाले फैन हो तो हमारे वीडियो को दिल से लाइक करना और हमारा चैनल से एनिमेंटिक से रिवीवाड़ सब्सक्रेब करना ना भूलना